आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ टाइल्स को साफ़ करने का एक ऐसा तरीका जिससे आपके किचन या फिर बाथरूम की टाइल्स कितनी भी गंदी हो, इस तरीके को फॉलो करने के बाद एकदम नए की तरह चमचमा जाएँगी। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं इस बाथरूम का हाल, ये कितना ज़्यादा गंदा है, इसके ऊपर सालों से गंदगी जमी पड़ी है और काफ़ी टाइम से इस बाथरूम की क्लीनिंग नहीं हुई है। तो फ्रेंड्स, आज मैं इसकी टाइल्स को एकदम चमचमा के साफ करके दिखाऊंगी। तो वीडियो होने वाला है बहुत ही स्पेशल, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। और फ्रेंड्स, मेरा वीडियो अगर आपको अच्छा लगे और आपको लगे कि कहीं भी आपके लिए यूजफुल है तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक और आपके अपने चैनल cook with Manvi को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और वीडियो अच्छा लगे तो दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं फ्रेंड्स वीडियो आपको कैसा लगा। तो चलिए फिर शुरू करते हैं इसकी क्लीनिंग करना। तो फ्रेंड्स, ये बाथरूम जो है काफ़ी टाइम से साफ़ नहीं हुआ है और आज मैं करने वाली हूँ इसकी स्पेशल क्लीनिंग। तो फ्रेंड्स, इसके लिए यहाँ पर मैंने ले लिया है एक बाउल और बाउल में मैंने डाल लिया है तीन चम्मच वॉशिंग पाउडर, क्योंकि बाथरूम में गंदगी बहुत ज़्यादा है। आप इसकी क्वांटिटी अपनी आ, मतलब जितनी भी आपको क्लीनिंग करनी है उसके अनुसार भी रख सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा टाइल्स की क्लीनिंग करनी है तो फिर आप वॉशिंग पाउडर बढ़ा दें, और अगर आपको आ, की टाइल्स ज़्यादा गंदी नहीं है और आपको कम क्लीनिंग करनी है तो फिर आप एक या दो चम्मच वॉशिंग पाउडर से भी आपका काम चल सकता है। तो फ्रेंड्स, इसके बाद फिर मैंने इसमें ऐड कर दिया एक इनो का पैकेट और फिर मैंने यहाँ पर ले लिया है हार्पिक टॉयलेट क्लीनर। ये नया टॉयलेट क्लीनर था फ्रेंड्स, इसे मैंने अभी इसकी सील को खोला है तो इसे मैंने अच्छी तरह से कर दिया है मिक्स। और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स कितने बढ़िया एकदम इसमें बबल्स बन चुके हैं इनो की वजह से। फ्रेंड्स, इनो से मैं क्लीनिंग की काफ़ी सारी वीडियो आपके साथ पहले भी शेयर कर चुकी हूँ। इससे जो है बहुत ही बढ़िया क्लीनिंग होती है, तो आप भी इसे ट्राई करके ज़रूर देखें फ्रेंड्स। इसके बाद फिर मैंने यहाँ पर जहाँ पर भी टाइल्स में ज़्यादा गंदगी है वहाँ पर चम्मच से मैं इसे डालती जा रही हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, इस ये देखिए फ्रेंड्स, इसके बाद मुझे भी जहाँ पर भी लगेगा कि गंदगी ज़्यादा है वहाँ पर मैं थोड़ा सा ज़्यादा इसके मिक्सचर को डालूंगी और जहाँ पर कम टाइल्स गंदी हैं वहाँ पर थोड़ा कम डालूंगी। तो फ्रेंड्स, ये पार्ट जो है किचन बाथरूम का सबसे ज़्यादा गंदा पार्ट है। और फिर मैंने यहाँ पर ले लिया है ये कपड़े धोने का जो ब्रुश होता है ना उसे, और इस तरह से मैं जितना भी ये मिक्सचर है ना, इसे अच्छी तरह से टाइल्स पर फैला दूँगी। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से अभी मैं सिर्फ इसे फैला रही हूँ और फैलाने के बाद फ्रेंड्स हम इसे कुछ टाइम के लिए छोड़ देंगे तो ये पूरी तरह से एकदम फूल जाएगा मैल, क्योंकि गंदगी बहुत ही पुरानी है तो साफ़ होने में थोड़ा वक्त तो लगेगा फ्रेंड्स। ये देखिए, और अब मैंने इसे इसी तरह से रगड़ने के बाद छोड़ दिया था और अब आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, मैं इसे बुरुश से जो है रगड़ती जाऊंगी फ्रेंड्स। और इसके बाद फिर मैंने यहाँ पर ये स्टील वाला जो जूना आता है ना, उसे ले लिया था। तो जो काफ़ी ज़िद्दी दाग थे ना, वो थोड़े छूट नहीं पा रहे थे, तो इससे रगड़ के मैंने उन्हें भी रिमूव कर दिया है। और ये देखिए फ्रेंड्स, जितने पार्ट में मैंने ये लगाया था मिक्सचर, उस पार्ट को मैं आपको क्लीन करके दिखा रही हूँ। फ्रेंड्स, मैंने अभी पूरा बाथरूम क्लीन नहीं किया था, वरना आपको अच्छे से दिखता भी नहीं कि कितनी क्लीनिंग हुई है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको डिफरेंस दिखाती हूँ। आप देख सकते हैं जो ये इसका इधर का पार्ट है, इसे मैंने क्लीन नहीं किया है, और जो पार्ट मैंने क्लीन किया है उसे मैं आपको दिखाती हूँ। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं एकदम धरती आसमान का अंतर है और बिल्कुल भी इसमें मुझे झंझट नहीं लगा और फटाफट से ये साफ़ हो गई। ये देखिए फ्रेंड्स, क्योंकि इस पर जमा जो गंदगी है ना, ये बहुत ही जिद्दी गंदगी है। एक बार तेल या फिर किचन में चिकनाई वगैरह जो होती है वो फिर भी आसानी से साफ़ हो जाती है फ्रेंड्स, लेकिन ये गंदगी इसके ऊपर पूरी तरह से एकदम जम के सेट हो चुकी थी, तो ये छुटना बहुत ही मुश्किल होता है। और अब आप देख सकते हैं टाइल्स के ऊपर से कितनी सारी गंदगी निकली थी फ्रेंड्स, मैं आपको दिखा रही हूँ। तो फ्रेंड्स, तरीका बहुत ही ज़बरदस्त है। ये देखिए, आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, इसी तरह से मैं पूरे बाथरूम को क्लीन कर लूँगी, लेकिन अभी मैं आपको सिर्फ इतना पार्ट दिखा रही हूँ। और फ्रेंड्स, ये जो इसमें काला पार्ट दिख रहा है ये सीमेंट है, मैंने आपको नज़दीक से भी दिखाया है। तो तो फ्रेंड्स, अब ये पूरी तरह से साफ़ हो चुका है। बाकी जैसे जैसे हम इसे डेली क्लीन करेंगे तो और ज़्यादा चमचमा जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं फिर ऐसे ही एक और वीडियो के साथ। तब तक के लिए okay friends, bye bye and take care.